और आप प्रधान मंत्री का बड़ा एलान भी सुन लीजे पीम सूर्योदय योजना का एलान प्रधान मंत्री के तरफ से एक करोड़ घरो में रूफटॉप सोलर लगेगा जी हाँ इस योजना के तहित सोलर रूफटॉप सिस्टम के अलान कर दिया है प्रधान मंत्री के तरफ से हर घर की छट पर सोलर सिस्टम हो ये कहना है प्रधान मंत्री का आयोध्या से लोटवी प्रधान मंत्री उनके तरफ से सीधे तोर पर ये निर्णय एक और नया निर्णय जुसके जर्ये प्राकृतिक रूप से कहीं न कहीं उर्जा उत्पादित करना बहुत जरूरी है इस बात का जिकर अकसर ही अपने संबोधन की तोरान जरूर करते रहे प्रधान मंत्री लेकिन प्रान प्रतिष्टा कारिक्रम आज आपने देखा भगवान राम का और उसके बाद सीधे निर्णय निकल कर सामनी आता है प्रधान मंत्री सूर्योदय योजना को लेकर एलान के तोर पर कहा गया है कि एक करोण घड़ों में रूफटॉप सोलर प्रधान मंत्री ने भारत उर्जा के शेत्र में आत्म निर्भर बनेगा गरीब और मध्यमवर का बिजली का बिलकम होगा तो कई ऐसी चीज़े जो कि इस निर्णय का हिस्सा है यो जैसे ही लोटे प्रधान मंत्री ने की तरफ से बड़ा पैसा लिया गया सोलर प्लांस को लेकर एक करोड ऐसे घर जो शायद चिन्हांकित किये जाएं किसी प्रक्रिया के तहर हो सकता है बाद में ये और भी बड़े आकड़ा बढ़ भी सकता है कि धीरे धीरे जैसा कि प्रधान मंत्री कह रहे हैं कि हर घर की छट पर सोलर सिस्टम होना चाहिए ये बड़ी बात प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी की तरफ से कही गई है आत्म निर्भर भारत की तरफ बढ़ते कदम मोधी सरकार के और सोलर पानल की ये तस्पीर हम आपको दिखा रहे हैं जिसका नरेक्षन शायद प्रधान मत्री ने पहले भी किया आज भी चुकि करक्रप्स जैसे ही लौटे सीधे काम पर तैनात एक बार फिर से प्रधान मत्री सोलर पानल को देखा समझा और आप ये निर्ण है कि एक करोड़ घरों पर सोलर पानल जो है वो लगाया जाएगा चलिए अब सीधे जबलपूर आपको लिए चल रहे हैं ये कुछ खास तस्पीरे जबलपूर में उत्सा को लेकर चुकि आज दीपाविली है आप जानते हैं किस प्रकार प्रांट प्रतिष्टा को लेकर देश बर में उत्सा अलग अलग जगों पर अलग अलग आज़न इस सांस्क्रते कारक्राम और रंगोली की भी तस्पीरे ड्रोन कामरे के जरिये ये भव्य नजारा आप देखे प्रधानमत्री की जो अपील थी उसके तहत यहां पर दीपावली मनाई जा रही है गवारी घाट का ये बेहत खुबसूरत नजारा नर्मदा के तठ को बड़ के बेखे लिए ये तस्वीरें ड्रोन इसे ड्रोन केमरे से लिए ये तस्वीरें आपके सामने हैं और बीहाधी भव्य और दिव्य नजारा आईए इस समय पूरह देश दीबोत्साव मना रहा है और इसी की साथ इस बुलिटन में इतना है खबरद लगा दाज आ जारी है में आमस्कार